हाय फ्रेंड, मधु ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं makar Sankranti वाले लड़ुआ। तो देखिए फ्रेंड, हमने मूढ़ी का लड़ुआ बनाएँगे laddu. तो उसके लिए हमने मूढ़ी लिए हैं। तो देखिए हम कमंडल में एक कमंडल मूढ़ी लिए हैं और कटोरी में एक कटोरी भर के हमने गुड़ ले लिए। और कढ़ाई को हमने गर्म होने दे दिए थे। तो देखिए मेरा कढ़ाई गर्म हो गया। गुड़ को इसमें हम डाल देंगे और इसका एक चाशनी तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा इसमें हमको पानी डालना है, लगभग तीन से चार चम्मच इसमें हम पानी डालेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, मिक्स अच्छी तरह से हो गया है। अब इसमें उबाल आने लगा है तो हम इसे चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छी सी एक चाशनी तैयार ना हो जाए। तो देखिए इसी तरह हमने उबालते हैं और चलाते रहेंगे, इसे ना छोड़ेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, अब मेरा अच्छी तरह से एक चाशनी बन के रेडी हो गया है। तो हम एक कटोरी या गिलास में पानी रख लेंगे और उसमें थोड़ा सा हम चाशनी पहले डाल के देखेंगे। अगर चाशनी हाथ में उठ जाए तो समझिए मेरा चाशनी अच्छी तरह से रेडी हो गया है। तो हम थोड़ा सा पहले डाल के देख रहे हैं कि मेरा चाशनी रेडी हुआ है या नहीं। तो फ्रेंड अभी रेडी नहीं हुआ है, तो थोड़ा सा और हम इसे मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए और इसे हम मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा पकने देंगे। तो अब कलर, कलर से ही लग रहा है कि मेरा चाशनी अब रेडी हो गया है। तो इसे हम थोड़ा सा पानी में फिर से डाल के देखेंगे और हाथ में उठाएँगे। तो देखिए हमने डाल दिए हैं, देख सकते हैं। तो ये गोल होके उठने लगा है। तो देख सकते हैं गोल अच्छी तरह से हो गया है। तो मेरा चाशनी अब रेडी हो चुका है फ्रेंड। तो देखिए ये हाथ में भी अच्छी तरह से उठ चुका है। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम धीरे धीरे हल्का हल्का मूढ़ी डालना है और अच्छी तरह से मिक्स इसे करते जाएँगे। इसे छोड़ेंगे ना, इसे मिक्स करते रहना है। तो देखिए इसी तरह हम मिक्स से मिक्स करेंगे। तो हमने थोड़ा सा डाल के मिक्स किए हैं, उसके बाद फिर इसमें हम डालेंगे और मिक्स करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमने डाल दिए, मेरा कढ़ाई भी पूरा भर चुका है। अब इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे। और तो देखिए मिक्स कर लिए, चला लिए। अब नीचे इसे हम उतार देते हैं। उसके बाद इसका हम लैया बना, laddu बना के तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इस तरह से हाथ में लेना है और अच्छी तरह से दबा दबा के गोल गोल बना के इसे हमें रखना है। तो हम तो एक हाथ से आपको दिखा रहे हैं फ्रेंड, दोनों हाथ से बनाने के बाद जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। तो एक हमने बना के रख दिए तो दूसरा आपको हम बना के दिखा रहे हैं फ्रेंड। तो देखिए इसी तरह से हमें बनाना है। तो अब हम सारा बना के दिखाएँगे। तो देख सकते हैं फिर मेरा सारा laddu अच्छी तरह से बन के तैयार हो गया है। तो makar Sankranti में ये सब laddu बनते ही हैं हर घर में फ्रेंड। तो मेरा वीडियो पूरा देखें और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें फ्रेंड। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मेरा laddu अच्छी तरह से बन के रेडी हो गया है, देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से बन के तैयार हो गए। तो इस तरीके से आप भी बनाएँ laddu और घर में खाएँ।